Hare Krishna, Radhe Radhe. Welcome back to happy life with Kanha ji, जिसकी आज की वीडियो में आप है शिवानी के साथ। Happy life with Kanha ji की आज की वीडियो में हम 13 अक्टूबर को मनाई जाने वाली parma ekadashi के विषय में बात करेंगे। पुरुषोत्तम मास कृष्ण पक्ष एकादशी को parma ekadashi कहते हैं और इस बार यह व्रत 13 अक्टूबर को रखा जाएगा। एकादशी तिथि का प्रारंभ 12 अक्टूबर को शाम चार बजकर अड़तीस मिनट से होगा, जो 13 अक्टूबर को दोपहर दो बजकर पैंतीस मिनट तक चलेगी। एकादशी व्रत का पारण 14 अक्टूबर को सुबह छः बजकर इक्कीस मिनट से आठ बजकर चालीस मिनट तक किया जाएगा। parma ekadashi के महत्व और इसके महात्म्य के विषय में पूछते हुए श्री युधिष्ठिर जी बोले, हे जनार्दन, अब आप अधिक मास की कृष्ण पक्ष की एकादशी का नाम और उसके व्रत की विधि बताइए। श्री कृष्ण भगवान बोले, हे राजन, इस एकादशी का नाम परमा है। इसके व्रत से समस्त पाप क्षय होकर इस लोक में सुख और परलोक में मुक्ति मिलती है। इसका व्रत पूर्वोत्तर विधियों से ही करना चाहिए। भगवान विष्णु की धूप दीप नैवेद्य पुष्प आदि से पूजा करनी चाहिए। इस एकादशी के विषय में एक मनोहर कथा है जो महर्षियों के साथ काम्पिल्य नगर में हुई थी, वह मैं आपसे कहता हूँ, आप ध्यानपूर्वक श्रवण कीजिए। काम्पिल्य नगर में सुमेधा नाम का एक ब्राह्मण रहता था। उसकी स्त्री पवित्र और पतिव्रता थी। वह किसी पूर्व पाप के कारण अत्यंत दरिद्र थी। उसे भिक्षा मांगने पर भी भिक्षा नहीं मिलती थी। फिर भी वह अपने पति की सेवा करती थी। अतिथियों को अन्न देकर स्वयं भूखी रह जाती थी और अपने पति से कभी किसी वस्तु को नहीं कहती थी। जब सुमेधा ने अपनी स्त्री को अत्यंत दुर्बल देखा तो वह बोला, हे प्रिय, जब मैं धनवानों से धन मांगता हूँ तो वह मुझे नहीं देते। गृहस्थी केवल धन से चलती है, अब मैं क्या करूँ? इसीलिए अगर तुम्हारी राय हो तो मैं परदेश जाकर कुछ उद्योग करूँ, क्योंकि विद्वानों ने उद्योग की प्रशंसा की है। ऐसी बात सुनकर उनकी स्त्री विनीत भाव से बोली, हे प्राणनाथ, मैं आपकी आज्ञा की चेरी हूँ। पति अच्छा और बुरा जो भी कुछ कहे वही पत्नी को करना चाहिए। मनुष्य को पूर्व जन्म में कर्मों का फल मिलता है। सुमेरु पर्वत पर रहते हुए भी मनुष्य को बिना भाग्य के स्वर्ण नहीं मिलता। पूर्व जन्म में जो मनुष्य विद्या और भूमि का दान करते हैं, उन्हें इस जन्म में विद्या और भूमि मिलती है।
विधाता ने भाग्य में जो लिखा है वह टाले से भी नहीं टलता। यदि कोई मनुष्य दान नहीं करता तो उसे भगवान केवल अन्न ही देते हैं। इसीलिए आपको इसी स्थान पर रहना चाहिए, क्योंकि मैं आपका वियोग नहीं सह सकती। पति बगैर स्त्री का संसार में माता पिता, भाई, ससुर, संबंधी सभी निंदा करते हैं। इसीलिए हे प्राणनाथ, आपको इसी स्थान पर रहना चाहिए। एक समय कौंडिन्य मुनि उस स्थान पर आए और उनको आता देखकर सुमेधा ने अपनी स्त्री सहित प्रणाम किया और बोले, आज हम धन्य हो गए। आज हमारा जीवन आपके दर्शनों से सफल हो गया। उन्होंने उनको आसन और भोजन दिया। भोजन देने के पश्चात वह पतिव्रता स्त्री बोली, हे मुनि, आप मुझे दरिद्रता के नाश की विधि बताइए। मैंने अपने पति को प्रदेश में धन कमाने जाने से रोका है। अब मेरे भाग्य से आप आ गए हैं और मुझे पूर्ण निश्चय है कि आप मेरी दरिद्रता नष्ट करने के किसी व्रत को बताएंगे। इस पर कौंडिन्य मुनि बोले, अधिक मास की कृष्ण पक्ष की एकादशी के व्रत से समस्त पाप, दुख और दरिद्र नष्ट हो जाते हैं। इस व्रत में नाच गान सहित रात्रि जागरण करना चाहिए। कुबेर को महादेव जी ने इसी व्रत के प्रभाव से धन तथा सत्यवादी राजा हरिश्चंद्र को पुत्र, स्त्री और राज्य दिया था। मुनि ने उनको उस एकादशी के व्रत की संपूर्ण विधि कह सुनाई। फिर वह मुनि बोले, हे ब्राह्मणी, पंचरात्रि व्रत इससे भी अधिक उत्तम है। parma ekadashi के दिन प्रातःकाल नित्य क्रम से निवृत्त होकर विधि पूर्वक पंचरात्रि व्रत का आरंभ करना चाहिए। जो मनुष्य पांच दिन तक निर्जल व्रत करते हैं, वे अपने माता-पिता और स्त्री सहित स्वर्गलोक को जाते हैं। जो पांच दिनों तक संध्या को भोजन करते हैं, वे स्वर्ग को जाते हैं। जो मनुष्य स्नान करके पांच दिन तक ब्राह्मणों को भोजन कराते हैं, उन्हें समस्त संसार के भोजन कराने का उत्तम फल मिलता है। जो मनुष्य उत्तम ब्राह्मण को तिल सहित दान करते हैं, वे विष्णु लोक में रहते हैं। जो घी के पात्र का दान करते हैं, वे सूर्य लोक को जाते हैं। जो पांच दिन तक ब्रह्मचर्य पूर्वक रहते हैं, वे देवांगनाओं के साथ स्वर्ग जाते हैं। हे ब्राह्मणी, तुम अपने पति के साथ इस व्रत को करो, तुम्हें तुम्हारी सिद्धि की प्राप्ति होगी और अंत में स्वर्ग की भी प्राप्ति होगी। कौंडिन्य मुनि के कहे अनुसार उन्होंने parma ekadashi का पांच दिन का व्रत किया। व्रत समाप्त होने पर उन्होंने देखा कि राजकुमार उनके सामने खड़े हैं। राजकुमार ने एक उत्तम घर, जो कि सब वस्तुओं से सजा हुआ था, उन्हें रहने के लिए दिया।
राजा उनको एक ग्राम देकर अपने महल को चले गए। वह दोनों इस व्रत के प्रभाव से इस लोक में अनंत सुख भोग कर अंत में स्वर्गलोक को गए। श्री कृष्ण बोले, हे राजन, जो मनुष्य parma ekadashi का व्रत करता है उसे असंख्य तीर्थों, यज्ञों आदि का फल मिलता है। जिस प्रकार संसार में दो पैरों वालों में ब्राह्मण, चार पैरों वालों में गौ, देवताओं में इंद्रराज श्रेष्ठ हैं, उसी प्रकार सब मासों में पुरुषोत्तम का मास उत्तम है। इस महीने में पंचरात्रि अत्यंत पुण्य देने वाली है। इस श्रेष्ठ महीने में पद्मिनी और parma ekadashi है, अतः इस दुर्लभ मास का मनुष्य को जरूर व्रत करना चाहिए। इस प्रकार से जो व्रत करता है उसको अंत समय में स्वर्गलोक की प्राप्ति होती है और जन्म चक्र से मुक्ति मिल जाती है। हरे कृष्णा, राधे राधे।